हेलो फ्रेंड्स इस वीडियो के अंदर मैं आपको मेंगो के न्यू ग्रोथ पर होने वाले प्राब्लम्स और उसके सेलुशन के बारे में बताऊंगा तो इसके लिए आपको सिर्फ 5 रुपए करचा करना होगा जिससे आप इस तरीके का आफ्टर रिजल्ट पा सकते हैं तो और इसकी ब्रांच भी अंदर से सड़ने लगी है तो कुछ दिनों तक मैं बिजीता तो इन प्लांट पर ध्यान नहीं दे पाया तो आप देख सकते हैं किडों ने इस ब्रांच को किस तरह से खराब कर दिया है और लेफ्ट साइड में जो आप इमेज देख रहे हैं इन्हे मैंगो लीफ उपर कहते हैं इसी तरीके किडे हमारे मैंगो के नई आवी ब्रांच को इस तरह से डेमेज कर देते हैं यह क्या करते हैं मैंगो के जो नई ब्रांच निकानने लगती है तब ही उन पर जाकर वे बैठ जाते है और उनका रस पीने लगते है और कुछ दिनों मे पत्तियों पर काट कर जमीन पर फिएक देता है , आप इन पतियों को देखेंगे तो आपको ऐसा को इस पॉडर को इस तरह से उस अंकुरन पर छिड़क ना होगा इससे क्या होगा कोई भी कीड़ा इस अंकुरन के आसपास भी नहीं आएगा कोई भी चीटी वगरा कोई भी इस न्यू ग्रोथ पर कोई भी डेमेज नहीं कर पाएगा तो आपको अगर बारिश होती है तो इस इसे आपको फिर से इस पर स्परदर को चिदखना होगा और इस तरह से दो तिन दिन तक आप इस पर खड़कते रहें में और आप यहां देख सकते यह जो लीप से ये इसतनी हहली इस इस पर भी मैंने इसे तरह से पॉड और छिड़क दिया था तो इस पर कोई भी किडा वगेरा कुछ नहीं लगया तो इस तरह से आप अपने मैंगो के प्लांट पर अच्छी तरह से न्यू ग्रोथ को ग्रोव होने दे सकते हैं तो थैंक्यू सो मुच प्रोचिंग अगर यह वीडियो आपको अच्छी लेगी है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक भी कीजिए थैंक्यू झाल